गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं Mauni International School से रीता त्रिपाठी आप लोगों को कक्षा पाँच में हिंदी विषय पढ़ाने वाली। सबसे पहले बच्चों ये बताइए आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। वेरी गुड बच्चों, आप लोगों का इस वीडियो में स्वागत है। अब आज हम पढ़ेंगे पाठ नंबर दस, पोंगल की धूम। तो बेटा हमने आपको लास्ट वीडियो में पेज नंबर फोर्टी नाइन यानी कि पन्ना नंबर उनचास पढ़ाया था, वो आप लोगों ने फिर से एक बार रीड किया, पढ़ा बच्चों? वेरी गुड बच्चों। तो आप लोगों ने जब पढ़ा है तो एक लोग हम एक बार हमसे हम फिर से रिवाइज कर लेते हैं बच्चों। तो इस पाठ में, इस चैप्टर में गणेश और केतन नाम के दो मित्र रहते हैं बच्चों, पता है ना? वेरी गुड। तो फिर बच्चों इस, इस चैप्टर में, इस पाठ में कौन से त्यौहार की बात की गई है? पोंगल की बात की गई है। वह कहाँ मनाया जाता है बच्चों? तमिलनाडु में मनाया जाता है। तो फिर कौन गया था तमिलनाडु बच्चों? केतन गए थे। वेरी गुड बच्चों। क्यों गए थे? अपने मम्मा पापा के साथ पोंगल का त्योहार मनाने गए थे। और यहाँ फिर दोनों मित्र जब मिलते हैं तो आपस में वार्तालाप करते हैं, बताते हैं कि पोंगल का त्योहार क्यों मनाया जाता है और कब मनाया जाता है। अब बच्चों आज हम पढ़ेंगे पन्ना नंबर पचास यानी कि पेज नंबर फिफ्टी। और चलिए हर एक का ध्यान टेक्स्ट बुक में होना चाहिए बच्चों, अपने अपनी टेक्स्ट बुक में ध्यान दीजिए। वेरी गुड बच्चों, आप लोग तो बहुत ही टैलेंटेड बच्चे हैं, तुरंत अपनी अपनी टेक्स्ट बुक में आप लोग ध्यान देने लगे। अब चलिए पन्ना नंबर पचास, अब सुनिएगा बच्चों। गणेश इस त्योहार में क्या क्या करते हैं? अब बच्चों गणेश पूछता है, पहले तो केतन ने बताया यह त्योहार कब मनाया जाता है, कहाँ मनाया जाता है, कौन से महीने में मनाया जाता है। अब गणेश पूछ रहा है बच्चों कि इस त्योहार में करते क्या क्या हैं, कैसे सेलिब्रेट करते हैं, कैसे मनाते हैं। अब केतन जवाब दे रहा है, उत्तर दे रहा है केतन। पहला दिन भोगी पोंगल कहलाता है। इस दिन लोग वर्षा के देवता भगवान इंद्र की पूजा करते हैं। पुरानी और बेकार चीज़ों को ले, पुरानी और बेकार चीज़ों को जलाते हैं। नए उगे चावल को पीसकर कोलम बनाते हैं। अब बच्चों केतन कहता है पहले दिन को भोगी पोंगल कहा जाता है। क्या कहलाता है पहला दिन? भोगी पोंगल के नाम से जाना जाता है। और इस दिन इस प्रकार से पूजा होती है कि इस दिन वर्षा के देवता इंद्र, वर्षा के देवता कौन है बच्चों? इंद्र हैं। और इस दिन वर्षा के देवता इंद्र की पूजा की जाती है। और घर में जो बच्चों पुरानी चीज़ें, वेस्ट चीज़ें होती हैं, खराब चीज़ें होती हैं, उसको जला देते हैं, यानी कि उसको नष्ट कर देते हैं और नए उगे हुए चावल को पीसकर कोलम बनाते हैं। नए उगे हुए यानी कि खेत में से जो नए धान काट के आते हैं, जो चावल काट के आते हैं, उससे कोलम बनाते हैं। अब कोलम मीन्स बच्चों, जैसे हम लोग यहाँ रंगोली बनाते हैं ना कलर वगैरह से, वैसे वहाँ चावल पीस के उससे रंगोली जैसे बनाते हैं, उसे कोलम कहा जाता है। उसके बाद में बच्चों गणेश और दूसरे दिन बीच में टोकते हुए, और बच्चों फिर इतना केतन बोलता नहीं है कि उतने में गणेश बीच में टोक देता है, यानी कि बीच में बिना फालतू के बोल देता है कि और दूसरे दिन क्या करते हैं। केतन बताता हूँ बताता हूँ, थोड़ा रुको। दूसरे दिन सूर्य पोंगल मनाते हैं। इस दिन भगवान सूर्य की पूजा करते हैं। नए चावल, ज्वार, दूध और मक्खन से खीर बनाते हैं, जिसे सरकराई कहते हैं। भोग लगाकर सब मिलकर खाते हैं, सबको शुभकामनाएं देते हैं। और फिर यह केतन कहता है, बीच में टोको मत, मैं बता रहा हूँ बता रहा हूँ, थोड़ा सा रुक जाओ, थोड़ा सा शांति रखो। दूसरे दिन सूर्य पोंगल मनाते हैं। अब सूर्य पोंगल कैसे मनाते हैं बच्चों, ध्यान दीजिएगा किस प्रकार से क्या करते हैं। उस दिन सूर्य की पूजा करते हैं। सूर्य यानी कि भगवान सूर्य की पूजा करते हैं। और वो पूजा करते कैसे हैं? नए चावल, ज्वार यानी कि ज्वार जो होती है उससे, और दूध से और मक्खन से खीर बनाते हैं। इतनी चीज़ें मिलाकर खीर बनाते हैं और इस खीर को सरकराई कहते हैं। अब बच्चों आपसे अगर प्रश्न पूछा जाए सरकराई किसे कहते हैं, तो ज्वार, चावल, दूध और मक्खन से जो खीर बनाई जाती है बच्चों, उसे सरकराई कहते हैं। और यह सरकराई का फिर भोग लगाते हैं। किसको भोग लगाते हैं? भगवान को भोग लगाते हैं। उसके बाद में सब लोग खाते हैं और एक दूसरे को शुभकामनाएं देते हैं। गणेश, मैंने पिताजी से सुना है कि पोंगल में पशुओं की पूजा की जाती है, उसके बारे में तो बताया ही नहीं। और फिर गणेश कहता है, मैंने अपने पिता से यानी कि अपने पापा से सुना है कि पोंगल का जो त्योहार होता है इसमें पशुओं की पूजा भी की जाती है, उसके बारे में तो आपने मुझे बताया ही नहीं। ऐसा गणेश कहता है बच्चों। फिर केतन बोल रहा है, बिल्कुल ठीक सुना है, अभी मैं वही बताने वाला था। तीसरे दिन माटुट पोंगल के दिन पशुओं को नहला धुलाकर सजाते हैं, उसकी पूजा करते हैं। और फिर केतन कहता है कि हाँ, तुमने बिल्कुल ठीक सुना है, तुम्हारे पिताजी ने बिल्कुल ठीक बताया है, बिल्कुल सही बताया है, अभी मैं वही तुमसे बताने वाला था। वह वह पूजा तीसरे दिन की होती है और उसे माटुट पोंगल के नाम से जाना जाता है तीसरे दिन को। और उस दिन जो पशु होते हैं यानी कि जो पालतू प्राणी होते हैं बच्चों, उन्हें नहला धुलाकर यानी कि साफ सुथरा कर कर नहला धुलाकर और खूब सुंदर सुंदर तरीके से फूल वगैरह लगा के सजाया जाता है और उनकी पूजा की जाती है। गणेश, माटुट पोंगल में और क्या क्या होता है? और फिर गणेश से फिर भी तसल्ली नहीं है, गणेश ये सोच रहा है कितनी जल्दी मैं कितना कुछ जान लूँ, उसकी वजह से गणेश फिर कहता है और माटुटे पोंगल में और क्या क्या होता है? केतन, इस दिन खेतों में गोबर से गणेश की मूर्ति बनाकर उसे सजाते हैं। मिट्टी के बर्तनों में चावल, दूध, नारियल और शक्कर मिलाकर पोंगल बनाते हैं। पशुओं के साथ साथ हल तथा अन्य औजारों की भी पूजा करते हैं। बैलगाड़ी की दौड़ भी होती है। बैलगाड़ियों की दौड़ बड़ी ही मज़ेदार होती है। और केतन कहता है इस दिन यानी कि माटुटे पोंगल के दिन गोबर से खेतों में बच्चों, जो खेत होता है उसके अंदर गोबर से गणेश की मूर्ति बनाते हैं और फिर मिट्टी के बर्तन में चावल, दूध, नारियल, शक्कर मिलाकर खूब सुंदर पोंगल बनाते हैं, यानी कि खाने की चीज़ बनाते हैं बच्चों। और पशुओं के साथ साथ यानी कि जो पालतू प्राणी होते हैं उसके साथ साथ हल, हल यानी कि जिससे हम लोग खेती करते हैं, जिससे हम लोग खेत खेत के हर कोने में अन्न उपजाते हैं, वैसे हल और अन्य औजार, अन्य औजार यानी कि खुरपी और जो कुदार, इस तरीके के जो खेत में प्रयोग होने वाले औजार होते हैं उन सारे औजारों की पूजा करते हैं बच्चों। और फिर बता रहे हैं कि इस दिन बैलगाड़ियों की दौड़ भी होती है। जो दो बैल होते हैं बच्चों, उन, वो गाड़ी के अंदर बंधे होते हैं और वो अपनी गाड़ी खींचते हैं, उसे बैलगाड़ी कहा जाता है। तो बैलगाड़ी की दौड़ भी यानी कि रेस भी होती है बच्चों। बैलगाड़ी की दौड़ बहुत ही मज़ेदार होती है, ऐसा केतन केतन कह रहा है। गणेश, अरे वाह, माटुटे पोंगल तो बड़ा ही मज़ेदार है। चौथे दिन क्या होता, क्या करते हैं? और फिर गणेश कहता है अरे वाह, माटुटे पोंगल तो ये तो बहुत ही मज़ेदार है। और फिर चौथे दिन क्या होता है? केतन, चौथे दिन सब मिलजुल कर मौज मस्ती करते हैं। और केतन कहता है और चौथे दिन तो सब मिलजुल कर खूब ही मौज मस्ती करते हैं, बहुत ही मस्ती में रहते हैं। अब घर चलें, बहुत देर हो गई। और फिर केतन कहता है अब चलो मित्र गणेश, अब घर चलते हैं, अब बहुत देर हो गई है और घर पे सब लोग परेशान होंगे। तो बच्चों, आप लोगों को पता चला ना कि पोंगल कहाँ मनाया जाता है, कैसे मनाया जाता है, चार दिन तक इसकी पूजा किस तरीके से होती है, किस तरीके से ये सेलिब्रेट किया जाता है, क्या क्या खाया जाता है और कौन कौन से पशुओं की दौड़ होती है और इसमें कौन कौन से औजारों की पूजा होती है। तो बच्चों, अब ये पेज नंबर फिफ्टी खूब अच्छे से रीड करना है, जिससे कि आपको इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर बहुत ही आसानी से आ जाए। तो बच्चों, तब तक के लिए bye, have a nice day.